Good morning, my dear students! अभी तक आप तीन अच्छर के सब कैसे जोड कर लिखा जाता है, वो सीख रहे थे. आज उसी को बिना जोड कर लिखना सीखना है. ठीक है? तो पिछली बार आपने क्या सिखा था? पिछली लास्ट क्लास में कैसे जोड कर लिखा जाता है, आप उसको सीख रहे थे. तो आज हम लोग उसी को और आगी पढ़ते हैं, उसको continue करते हैं. ठीक है? तो जैसे ही आपका तीन अच्छर के सब फिनिश होगा, उसके टेस्ट लिए जाएंगे. तो यानि कि सबसे पहले आपने क्या फिनिश किया है, दो अच्छर से बने सब. तो उसका भी आपको एग दिन टेस्ट होगा, और सेकेंडरी आपके तीन अच्छर से बनी हुए सब्द का टेस्ट होगा. ठीक है? जो कि बिना मातला के सब्द है, लिखना है आपको. तो उसके लिए आपको कई बार-बार प्राक्टिस करनी है. पड़-पड़ करके आपको अच्छी तरह से लिखना है. ठीक है? तो अभी हम लोग इसको कंटिन्यू करें. तीन अच्छर से बने सब्द जहां पर मैंने लिखा है, आज का डेट आपको लगाना है 21st 5, 2020. ठीक ह है तीन अच्छर से बनने वाले सब्द जो की क्या है? बिना मात्रा के है. आपको अभी मात्रा नहीं पढ़नी है, इसलिए बिना मात्रा के मैंने आपके लिए 15 लिखिया है. ठीक है? तो आपको इसको कई बार प्रैक्टिस करनी है. तो अभी आपको क्या करना है? मेरे साथ स फैसे ही बोलो और उसको इसको अचे तरह से प्राक्टिस करो कम से कम जैसे मैं यहां पे बोड रही हूँ कमल ला कमल कमल आप ऐसे वन वाई वन को क्या करना है? बिना लिखने का प्रेंट पर रगाना है तब आपको क्या होगा सारे स्ब्द सब्सक्राद डिखा हूए है say पढ़ रही हूँ, आप मेरे पिछे-पिछे पढ़ो का, मा, ला, कमल का, ला, मा, कलम मा, गा, रा, मगर बा, टा, ना, बटन मा, हा, ला, महल बा, ता, खा, बतक सा, था, रा, शहर ये शाह है, ठीक है? र, बा, रा, रबड स, अड़ा, का, सड़क मा, टा, रा, मटर तो ये क्या है? श, सा नहीं है ये क्या है? श, सलजम वाले शा तो श, ह, दा, शहर क, ला, श, कलश प, स, ला, फसल ह, व, न, हवन प, व, न, पवन मैंने एक, एक बड़ पढ़ा है आपको एक एक जो नंबर है आपको 55 टाइम्स कड़नी है ठीक है? तो आप ऐसे सबको 55 टाइम्स अच्छी तिरह से पढ़ना और आपके पास तो बेटा नीचे में आपके पास जगा है तो आप continue नीचे लिखना अगर जगा नहीं है, तब आप क्या करना? 3 finger छोड़ करके पूरा उपर से लेके नीचे 3 finger आपको gap करनी है, उसके बाद आपको लिखनी है, ठीक है? तो आज आपके यही CW है और आपके यही क्या है? HW है तो इसको कई-कई बार आप लो practice करना, बोल बोल करके अरके उसके बाद उसको अच्छी तरह से लिखनी का practice करना, ठीक है? तो आपके test होंगे इसके बार आपको यही है, तीन अच्छा से बढ़ने वाले सर्थ, यही आपके CW है और यही आपके HW है तो आप इसको बहुत अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है? कई बार आप लो practice केजिएगा, ठीक है? ताकि आप लोगों को test में बहुत अच्छे marks मिले तो आप लोग पढ़ेंगे ना गर में? ठीक है, तो आज के लिए इतना ही ओके, बाई-बाई